Ask Dr Imran में आपका सवाल, कितने घंटे की नींद काफ़ी होती है? ये डिपेंड करता है कि आपकी उम्र, आपका लाइफस्टाइल और आपका काम क्या है। छोटे बच्चे जो पाँच साल तक के लिए होते हैं उनके लिए बारह घंटे सोना चौबीस घंटे में बहुत ज़रूरी है। टीनेजर्स के लिए आठ से नौ घंटे सोना मिनिमम बहुत ज़रूरी है और एडल्ट्स को यानी बड़े लोगों को सात घंटे आठ घंटे सोना उनकी सेहत के लिए ज़रूरी है। नींद कितनी अहम है कि आपकी एक तिहाई ज़िंदगी सोते हुए गुज़रती है। तो सोचिए कि ये जो सोते हैं इसमें क्या-क्या होता है और ये कितना अहम होना चाहिए। जिन लोगों की क्वालिटी ऑफ स्लीप कॉम्प्रोमाइज़ होती है वो लोगों की जिस्मानी सेहत भी बेहतर नहीं होती, उनका जो निज़ाम हाज़मा है वो बेहतर नहीं होता और वो ज़हनी सेहत के भी एक न एक दिन मुतासर हो चुके होते हैं, क्योंकि जिस्म को जो रेस्ट चाहिए वो नहीं मिल पाता है। कुछ लोगों का जो लाइफ स्टाइल है वो इंतहाई गैर सेहतमंदाना होता है। रात को ग्यारह, बारह, एक, दो, तीन बजे तक जागना और उसके बाद देर तक सोना, ये सर्केडियन साइकिल के ख़िलाफ़ है, फितरत के ख़िलाफ़ है। रात को अपने बेड के ऊपर टीवी देखना, डिजिटल डिवाइसेस को साथ लेके जाना, मोबाइल फ़ोन्स के साथ रात को खेलना, यह आपकी स्लीप की क्वालिटी को भी मुतासर करता है। तो स्लीप के अंदर क्वालिटी होती है, क्वांटिटी होती है। जिन लोगों की क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत अच्छी होती है, क्वालिटी ऑफ लाइफ किन लोगों की अच्छी होती है? जिनका लाइफ स्टाइल सेहतमंदाना होता है, वो जल्दी उठते हैं, वो जल्दी सोते हैं, वो सादा ज़िंदगी गुजारते हैं, उनकी खुराक मुतवाज़िन होती है, वो सही वक्त के ऊपर खाना खाते हैं, वो एक्सरसाइज करते हैं या जिस्मानी हरकत जो है उसका ख्याल रखते हैं। ऐसे लोग जब अपने बेड के ऊपर अर्ली जाते हैं ईशा की नमाज़ के फ़ौरन बाद, और वो जब सोने के लिए लेटते हैं तो उन जैसे लोगों के लिए छः घंटे की नींद बहुत काफ़ी होती है। क्यों? कि बेसिकली स्लीप के अंदर हमारा जिस्म क्या करता है, जब हम सोने के लिए जाते हैं तो पहले दो घंटे बीस मिनट हमें सोने में लगते हैं, यानी उस डीप स्लीप में जाने में लगते हैं, जहाँ पे वो तमाम सेल्स जो जिनको हमने यूटिलाइज़ कर लिया, बिल्कुल बैटरी सेल की तरह या आपके मोबाइल बैटरी की तरह, वो रिचार्ज हो रहे होते हैं। हमारे जिस्म के अंदर सत्तर से नब्बे खरब खलियात हैं और वो टूट फूट का शिकार होते हैं। उनको कुछ ऐसे खलियात होते हैं जिसको जिस्म से निकलना होता है, कुछ चीज़ को रिपेयर करना होता है और कुछ खलियात नए बन रहे होते हैं। तो इन सब के लिए जो पहला दो घंटे बीस मिनट है वो बहुत अहम है। लेकिन अगर आप ये सोचिए कि अगर आप वहाँ पे लेटे हुए हैं इंतहाई हैवी खाना खा के, अगर आप लेटे हुए हैं चाय, कॉफ़ी, एनर्जी ड्रिंक पी के, तो इसका मतलब ये कि आप उस रेस्टिंग मोड में गए ही नहीं हैं जहाँ पे ये रिपेयरिंग का काम हो सके। दो घंटे बीस मिनट के बाद हमारा जिस्म सोता है और हमारा दिमाग जागता है, और वो दिमाग की धड़कन आपको जगाती है। और सारा दिन के अंदर ये जितना आपके ख़यालात आए थे, सत्तर से नब्बे हज़ार ख़यालात, ये सारा रिलीफ करता है और उसको डस्टबिन के अंदर डालता है, रिसाइकल बिन के अंदर डालता है। जैसे आप अपने कंप्यूटर के ऊपर सारा डेटा रिसाइकल बिन के ऊपर शिफ्ट करते हैं ताकि आपकी स्पेस फिर अवेलेबल हो जाए, ताकि फिर आपको जगह मिल जाए और नए आने वाले दिन का नया डेटा आप उसके ऊपर डाल सकें। तो जस्ट इमेजिन अगर आपने सारा दिन इतना डेटा डाला है और उसके अंदर इतना फजूल डेटा डाला है। डेटा क्या है? आपके पांचों हवास, जो आपने देखा, जो आपने सुना, जो आपने महसूस किया, जो आपने चखा, जो आपने सूंघा, ये सारा डेटा है। जो भी आपने एक्टिविटी की है ये सारा डेटा है। अब इमेजिन कि ये क्वालिटी ऑफ डेटा होगा तो इसका लेट गो इतना ही आसान होगा, इसका प्रोसेसिंग भी इतना ही आसान होगा। लेकिन अगर ये डेटा ही सारा गार्बेज था तो ये इसको जाने में भी इतना ही प्रॉब्लम लगेगा। तो अगर आपका जिस्म आरामदेह नहीं है तो फिर आपका जहन भी आरामदेह नहीं होगा, वो क्लियरेंस का काम नहीं कर पाएगा। और जब ये दो साइकिल्स रात को चलती हैं, सुबह आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग बहुत लंबा सोने के बावजूद भी फ्रेश नहीं उठते हैं और कुछ लोग बहुत कम नींद के बाद बहुत फ्रेश उठते हैं। तो आखिर कोई तो फ़र्क होगा ना। फ़र्क क्या है? आपका लाइफ स्टाइल। अगर आप अपने लाइफ स्टाइल के अंदर जल्दी उठना, जल्दी सोना, हेल्दी डाइट, हेल्दी मूवमेंट, और अगेन जो आप देख रहे हैं वो कितना हेल्दी है, जो आप सुन रहे हैं वो कितना हेल्दी है, जो आप पढ़ रहे हैं वो कितना हेल्दी है। अगर ये सारा हेल्दी नहीं है, अगर ये सारा ही गार्बेज है और इसको पूरी रात को प्रोसेस भी करना है और वो एनर्जी जो यूटिलाइज हुई है उसको रिचार्ज भी करना है, तो फिर आपकी नींद बेस इसी बात के ऊपर करेगी। कितने घंटे सोना है और कितने घंटे आपने जागना है, ये आप अपने डिसिप्लिन से सेट डाउन करेंगे तो फिर आपकी ज़िंदगी एक अच्छी नींद के साथ बेहतर गुजरेगी।